मर्द्य परदेश की मुक्यमंती शिवरा सिंग चोहान ने कैबिनेट बैठक में सभी मंतरियों को अनलॉक के बाद भी कोरोना गाइडलाइन का पालन बहतर तरीके से हो इसके लिए जिला की क्राइसिस कमीटियों के साथ लगातार संपर्क में रहने के निर्देश दिये सियम शिवरा सिंग चोहान ने चर्चा के दौरान कहा कि कोरोना की रोक्ताम में सभी ने बहतर कारे किया लेकिन अनलॉक के बाद अब हमें और भी ज़्यादा साउधान रहने की जरुवत है इसलिए जनता को जागरूख करने के अलावा सभी जिलों में दौरा करें वेक्सिनेशन के प्रतीवी लोग आगे आएं इसके लिए युवाओं की मदद लें और टीम बना कर उन्हें भी इस से जोने तब ही जाकर हम कोरोना से ना से बचेंगे बलकि उसकी वेतर रोक्ताम भी कर सकेंगे दो बाते और कहना चाहता हूँ एक आप अपनी तरफ से प्रिचार कैसे हो सकता है आपकी वाइस रिकार्ड हो के हो सकता हो तरीके क्या क्या हो सकते है देखिए एक तो आप करें कुछ मैं करूँगा कुछ विधायकों से करवाएं उनकी अपील का अफर होता है एक हम योजना आज बैड के बना ले कि राजी के महाविद्यालों में उच्छे सिख्षा मंत्री मौन यादब जी बैठे हुए है और टेक्निकल एजुकेशन भी या सोधरा जी भी जुड़ी होंगी ये जो बड़े बच्चे हैं हमारे हैं इनकी बड़ी सेंक्या महाविद्यालों में अठारा लाग विद्धारती है नौजार प्राद्यापक है इन विद्धारती प्राद्यापकों को कोविड अनकूल व्योहर के संबंद में मास्टर ट्रेनर के रूप में हम ट्रेनिंग रहें ट्रेनर के रूप में इनको प्रिसिक्षित करें और इनके जिम्में हम नागरिक पचास पचास या सो जोग उप्योग समझे कर रहें कोविड के अनकूल व्योहर के लिए और ये प्रिसिक्षित हमारे विद्धारती है प्राद्धाबक अलग अलग माद्यमों से कोबिड के अन्कूल ब्योहार के लिए और टीका करण के लिए लोगों को जागरुक करें तो ये छात्र सकती है उसका उप्योग हम कोबिड एप्रोपियेट बेहबियर और वेक्सिनेशन के लिए जन जागरण के लिए हम इनका कर सकते हैं